इस वीडियो में हम difference of sets के उपर बात करेंगे के how do we find the difference of set or how we subtract two sets or three sets. So we are finding this. So let's start this video. First we are taking two sets like A equals 1, 2, 3, 4 and 5 और B बराबर है 2, 4, 6 and 8 के. यह हमाई पास दो sets हैं और हम इन दोनों sets का difference find करने वाले हैं मतलब इन दोनों sets को minus करने वाले हैं. तो A हमारे पास किसके बराबर है? A set हमें given है. इसके बराबर तो हम यह इसकी value put कर दी हमने यहाँ पर. ठीक है? और B बराबर है इस set के which is 2, 4, 6 and 8. तो हमने इसकी value भी यहाँ पर put कर दी. और हम इन दोनों का find कर रहे हैं? difference find कर रहे हैं. ठीक है? क्योंकि हमें A minus B find करना था तो हमने A की जगा पे A का set put किया और B की जगा पे B का set set put किया और sign minus का उनके बीच में ऐसे ही है. तो अब हम क्या करेंगे? अब हम इन दोनों sets के जो common elements हैं, ऐसे elements जो दोनों sets के अंदर मौजूद हैं, हम उनको highlight करेंगे. देखें, one है दूसरे वाले set में? नहीं है. two है? yes, two दूसरे वाले set में भी है. तो हमने इसको highlight कर लिया. three है? नहीं. four? yes, four भी दोनों sets के अंदर मौजूद है. five है? नहीं है. तो हमने वो सारे elements को highlight कर लिया, जो के दोनों sets में थे. अब हमें क्या करना है? पहले set में से जो highlighted elements हैं, जो के दूसरे set में भी मौजूद थे, हम उनको cancel कर देंगे. मतलब वो minus हो जाएंगे. ठीक है? तो जब वो minus हो जाएंगे, तो अब हमारे पास first set में, जो के हमारे पास set A था, उसमें कौन-कौन से elements बचे हैं? हमारे पास one बचा है, three बचा है और five बचा है. तो बस हम इनको ही set की form में लिख देंगे, तो हमारे पास ये a minus b का difference या subtraction find हो जाएगी. ठीक है? हमने क्या किया? simple हमने set A में से वो सारे elements को minus करके हटा दिया, जो के set B में भी आ रहे थे. एक चीज़ यहाँ पर जरूर नोट कीज़ेगा, जब आप minus कर रहे हैं, सिर्फ minus, तो आप जैसे set B में 6 और 8 भी बचा था, लेकिन आप वो नहीं लिखेंगे. जब आप A में से B को minus कर रहे हैं, तो B के तमाम elements को minus करने के बाद, जो set A में elements बचेंगे, सिर्फ आप वो ही लिखेंगे. जैसे कि यहाँ पर 1, 3 और 5 बचा, तो हमने सिर्फ वो ही लिखा, set B में 6 और 8 बचा था, वो हमने नहीं लिखा. तो यह बहुत असा concept है, तो आपको समझ में आ गया होगा, एक सवाल की और practice करते हैं, इस वीडियो के अंदर. Let's see, हमने यह एक set लिया है, A equals X, such that X belongs to integers, and X is greater than 2, and less than, and equals to 7. ठीक है? और यह set B है, इसी तरीके से हमारे पास, अब क्योंकि यह sets हमारे पास set builder form में given है, तो पहले हम इनको tabular form में इसको हम represent करेंगे, ताके फिर हम उसकी subtraction कर सकें, तो यहाँ पर X belong कर रहा है integers के साथ, और हमें वो integers लेने हैं, जो 2 से बढ़े हो, और 7 से छोटे और 7 को भी लेना है, क्योंकि यहाँ पे less than, और equals to का sign है, तो 2 से बढ़े integers लिखते हैं, 3 है हमारे पास, 4 है हमारे पास, 5 है हमारे पास, 6 है, और क्योंकि 7 को भी include करना है इस लकीर की वज़ा से, तो हम 7 भी लेंगे, तो हमने इस set को, जो के set builder form थी, हमने tabular form में represent कर दिया, अब हम इस दूसरे set को भी tabular form में represent करेंगे, ये set कह रहा है, b equals x, such that x belongs to odd numbers, and x is less than 10, odd numbers हमें लिखने हैं, जो के 10 से छोटे हों, तो again tabular form बनाते हैं, इसकी odd numbers लिखना स्टार्ट करते हैं, 1, 3, 5, 7, 9, ये वो तमाम odd numbers हैं, जो 10 से छोटे हैं, तो ये जो set builder form है, बेसिकली इस tabular form की है, तो हमने दोनों sets को tabular form में पहले लिख लिया, और अब हम find करने जा रहे हैं, difference of sets, इसका मतलब है कि हम a minus b को find करने जा रहे हैं, तो a बराबर है this set, and b बराबर है to this set, तो हम इन दोनों की values इसी तरीके से put कर लेते हैं, हमने इन दोनों को put कर लिया, again हम common elements को highlight करेंगे, 3 जो है वो दोनो sets में आ रहा है, 5 दोनो sets में आ रहा है, और 7 दोनो sets के अंदर आ रहा है, तो अब हमारे पास set a में कौन से elements बचे हैं, 4, तो हम इन तमाम को cancel करेंगे, और अब बचा हमारे पास 4 and 6, तो अब हम इनको लिख देंगे, तो ये हमारे पास a माइनस b का result आएगा, again I am highlighting, जैसे के यहाँ पर 1 और 9 बच रहा है, second set में, तो वो हम नहीं लिखेंगे, ठीक है, तो ये हमने कर लिया, अब इस वीडियो के last में एक property होती है, जिसको हम commutative property कहते हैं, लेकिन हमें पता है, normal numbers के अंदर, commutative property, subtraction के साथ काम नहीं करती, तो यही चीज़, basically sets के लिए भी एक property है, कि a माइनस b बराबर नहीं होता, b माइनस a के, तो हम इसको भी check कर लेते हैं, और हमारे difference of set की, साथ साथ practice भी हो जाएगी, ठीक है, तो पहले हम इस left hand side पे जो लिखा हुआ है, a माइनस b, उससे start करते हैं, और इनकी values को put करते हैं, a बराबर है, one से लेकर five तक, तो हमने put कर दिया, और b बराबर है, two, three, five, seven, तो हमने वो भी put कर दिया, अब हमें इन दोनों को subtract करना है, तो हमें क्या करना होता है, कि पहले set के common elements को cancel करना होता है, तो two, three और five हम देख सकते हैं, कि ये तीनो common elements थे, ये तीनो elements इस वाले set में भी मौजूद थे, तो हमने वो cancel कर दिये, अब set a में क्या बचा, one और four, तो ये हमारे पास इसका answer आ गिया, a माइनस b बराबर है, one and four के, ठीक है, अब इसकी दूसरी side को भी solve करते हैं, जो कि है b माइनस a, तो हमने b माइनस a लिया, और इसी तरीके से हमने इधर भी values को put कर दिया, b बराबर था two, three, five, seven, हमने put कर दिया, और one बराबर था, one से लेकर five तक, तो हमने वो भी put कर दिया, अब हम इन दोनों का difference या minus को find करेंगे, highlight करते हैं, common elements को cancel करेंगे, common elements तो जाहर है, change नहीं होंगे, क्योंकि दोनों sets तो same है, तो उनके common elements वही दुबारा से two, three और five होंगे, लेकिन अब हमें पता है, कि हमें पहले वाले set के ही elements लिखने होते हैं, मतलब अगर हम B minus A find कर रहे हैं, तो B set में जो elements बचेंगे, हमें वो लिखने होंगे, और B set में क्या बचा है हमारे पास, सिर्फ seven, तो हमने ये लिख दिया, ठीक है, तो अब आप देख सकते हैं, कि दोनों sets तो same थे, और दोनों के common elements भी same हैं, लेकिन क्योंके यहां पे A minus B था, तो हमने A के remaining elements को लिखा, और यहां पे B minus A था, तो हमने B के remaining elements को लिखा, क्योंके हम पहले set के remaining elements को हमेशा लिखते हैं, तो अब आप देख सकते हैं कि A-B जो है 1,4 के बराबर है और B-A जो है वो 7 के बराबर है ये दोनों बराबर नहीं है इसका मतलब है ये property बिलकुल ठीक है कि A-B बराबर नहीं होता B-A के तो एक ये छोटा सा concept है difference of set का I hope कि आपको समझ में आ गया होगा इसको वीडियो को दे